Hello everyone, welcome you all at Lokesh sir unlimited study zone. So start कर रहे हैं केमिस्ट्री का जो टॉपिक है और टॉपिक का नाम है thermodynamics. chemistry की बुक के पहले पार्ट में ये चैप्टर आपका आता है thermodynamics. जब भी किसी चैप्टर को स्टार्ट किया करें केमिस्ट्री में तो सबसे पहले उसके नाम को पकड़ा करें कि वो कहना क्या चाह रहा है। तो जो thermodynamics वर्ड है वो दो चीज़ों से मिलकर के बना हुआ है। एक वर्ड है थर्मो और दूसरा वर्ड है आपका डायनेमिक्स। तो थर्मो का मतलब क्या होता है आप जानते होंगे सभी लोग। थर्मो का मतलब होता है हीट, थर्मो का मतलब होता है हीट और डायनेमिक्स का मतलब होता है मोशन। डायनेमिक्स का मतलब होता है मोशन। तो बड़े वर्ड में ये है कि हीट जो होती है वो मोशन कैसे करती है। और मैं आपको बताता हूँ एक बात कि जब भी हीट मोशन करती है, हीट अपने एक जगह से दूसरे जगह में जाती है तो वो कुछ काम करती है। क्या करती है? काम करती है, वर्क करती है। क्या करती है ये? वर्क करती है। जब भी हीट एक जगह से दूसरी जगह में जाती है तो क्या करती है वो? वर्क करती है, है ना। और एनर्जी, एनर्जी का वो टाइप जो ट्रांसफॉर्मेबल है, एनर्जी का वो टाइप जो ट्रांसफॉर्मेबल है, जो ट्रांसफर हो सकता है, वो हीट है। क्या है वो? हीट है, ठीक है ना। जो बॉडी टू बॉडी ट्रांसफर करता है, मतलब हीट एक ट्रांसफरेबल एनर्जी है। हीट जो होती है वो ट्रांसफरेबल एनर्जी है। तो यहाँ पर हमें हीट का मतलब बड़े वर्ड में देखा जाए तो हीट का मोशन पढ़ना है। हीट का क्या पढ़ना है?
Motion.
मोशन। बट आप ये सोचो कि चैप्टर की शुरुआत में ही आपको दिखाई दे कि हीट कैसे मोशन कर रही, तो ये बिल्कुल दिखाई नहीं देगा, क्योंकि thermodynamics की सबसे तपस्या का सबसे जो आखिरी भाग है वो हीट का मोशन, वो एंड है एकदम। हीट का मूव करना क्या है? एकदम एंड, मतलब इसका कहना चाहिए टॉप लेवल कहला जाएगा ये। हीट के मोशन को देखने के लिए आपको पहले बहुत सारी चीज़ें देखनी पड़नी पड़ेंगी, ठीक है ना। तो मतलब हीट इन मोशन देखने के लिए आपको बहुत सारी चीज़ देखनी पड़ेगी। क्लियर हो गई मेरी बात? तो मैंने एक चीज़ और बताई यहाँ पे महत्वपूर्ण कि एनर्जी का जो पार्ट, एनर्जी की वो एनर्जी जो ट्रांसफरेबल फॉर्म में होती है वो क्या होती है? हीट होती है। क्या होती है? हीट। और हीट एनर्जी तभी मूव होती है जबकि टेम्परेचर डिफरेंस होता है। क्या होता है जबकि temperature, without temperature difference heat move नहीं कर पाती है।
Difference.
Without temperature difference heat move नहीं कर पाती, मतलब एनर्जी चल नहीं पाती है, ठीक है ना। तो ये आगे आगे आएगी बात, अभी तो इसे मैंने ज़्यादा ज़ोर ना देते हुए इन बातों को बोल दिया है, बट आने वाले समय में ये बातें आने वाली है। तो फिलहाल इस चैप्टर की डेफिनेशन केवल पढ़ी हमने thermodynamics की, और thermodynamics का मीनिंग आता है heat in motion, heat in motion. अब इसको हम पढ़ने जा रहे हैं चैप्टर को, तो इस चैप्टर में हमको कई सारे टॉपिक्स पढ़ने हैं। सबसे पहले इसके मैं टॉपिक्स बता देता हूँ, इस पे ज़्यादा जोर नहीं देंगे, केवल हम टॉपिक्स से एक अपना इंट्रोडक्शन बना रहे हैं। जैसे कि हम किसी के घर में जाते हैं तो हम उन लोगों के बारे में ज़्यादा नहीं जानते हैं, ये हमारे चाचा जी, ये मौसा जी, बस ऊपर से जान जाते हैं, इनकी शक्लें पहचान लेंगे। तो इसमें जो टॉपिक है वो हम पढ़ेंगे हीट, हीट के बाद हम पढ़ेंगे वर्क। क्या पढ़ेंगे हम? वर्क। वर्क के बारे में हम पढ़ें, वर्क के बाद हम पढ़ेंगे different forms of energy, different form of energy, जिसमें आप जानेंगे एंथैल्पी भी होती है एक एनर्जी, ओके, गिब्स एनर्जी भी आप पढ़ेंगे, ठीक है ना।
Energy
Then इसके बाद एक बहुत महत्वपूर्ण चीज़ है types of process, types of process.
process
अब प्रोसेस से कौन गुजरेगा? सिस्टम गुजरेगा। कौन गुजरेगा?
system
system. ये सिस्टम वन है और सिस्टम वन एक प्रोसेस से गुजर करके सिस्टम टू में आएगा, ठीक है। आप ही हैं, आप अपनी ज़िंदगी को अपने आप को क्या मान लीजिए सिस्टम। कभी आप पढ़ने में कमज़ोर थे और अब आप पढ़ने में मजबूत हो चुके हैं, तो आप एक सिस्टम प्रोसेस से गुजरे हैं और आप एक अपनी दूसरी सिस्टम में आ चुके हैं, ठीक है जी। तो जैसे आपका मन बदलता है वैसे ही यहाँ पर थर्म सिस्टम बदलेगा। इस सिस्टम का नाम है थर्मोडायनेमिक सिस्टम। क्या नाम है?
thermodynamics
और ये जो प्रोसेस होती है जिसमें थर्मोडायनेमिक सिस्टम अपने एक एक स्टेट से दूसरे स्टेट को पहुंचता है, सिस्टम वन से सिस्टम टू में ट्रांजिट करता है, इस प्रोसेस को बोलते हैं थर्मोडायनेमिक प्रोसेस। क्या बोलते हैं? Thermodynamic Process.
process.
System के अंदर कुछ चीज़ें होती हैं, आप बदल गए, आपके अंदर क्या बदल गया? आप कल कुछ और थे, आप परसों कुछ और हो जाएंगे, क्या बदल गया आपके अंदर का? खून तो वही है ना, खून वही है।
वही
तो कुछ चीज़ें हैं जो नहीं बदलेंगी, कुछ चीज़ें हैं जो नहीं बदलेंगी, मगर कुछ चीज़ें हैं जो बदल जाएंगी।
नहीं
जो चीज़ें बदल जाएंगी उनको बोलेंगे थर्मोडायनेमिक वेरिएबल। थर्मोडायनेमिक वेरिएबल, जो चीज़ें बदल जाएंगी उनको बोलेंगे थर्मोडायनेमिक वेरिएबल।
वेरिएबल वेरिएबल
अब हम बताएंगे वो थर्मोडायनेमिक वेरिएबल कौन-कौन से होते हैं, ठीक है ना। तो टाइप ऑफ प्रोसेस की बात करेंगे, ठीक है। प्रोसेस फिजिबल, प्रोसेस फिजिबल, कौन सी प्रोसेस संभव है, कौन सी प्रोसेस फिजिबल है वो देखेंगे। Then heat changes देखेंगे कि हीट का चेंज किस प्रकार से होता है, और बाद में हम बात करेंगे कि कौन सी प्रोसेस हम डिफरेंट डिफरेंट प्रोसेसेस के बारे में बात करेंगे। प्रोसेसेस, ठीक है ना, यानी कि थर्मोडायनेमिक प्रोसेसेस के बारे में बात करेंगे। तो इतनी सारी चीज़ें हमको जानने वाली हैं। What is process? पहले प्रोसेस पे बात कर लेते हैं कि प्रोसेस क्या होती है। आप कहते हो कि प्रोसेस होने वाली है। प्रोसेस को हिंदी में बोलते हैं प्रक्रिया। एक कुछ होने वाला है, कुछ प्रोसेस होने वाली है। तो प्रोसेस का मीनिंग क्या होता है? प्रोसेस का मीनिंग केवल इस चैप्टर में है change, change in variable, change in Variable.
Variable.
भैया कौन सा वेरिएबल? मैथ्स वाला variable X comma Y? No, maths वाला वेरिएबल नहीं है ये। कौन सा वेरिएबल? जिस आप फील्ड में काम कर रहे हो, आप किस फील्ड में काम कर रहे हो? थर्मोडायनेमिक फील्ड में काम कर रहे हो, तो यहाँ पे वेरिएबल मैथमेटिक्स का नहीं लगेगा। यहाँ पे वेरिएबल जो लगेगा वो क्या लगेगा?
Thermodynamic.
थर्मोडायनेमिक वेरिएबल्स लगेंगे, जो चीज़ें बदल सकती हैं। अब आइए थर्मोडायनेमिक वेरिएबल कौन कौन से हैं जो चीज़ें बदल सकती हैं वो देखिए। तो सबसे पहला है pressure, P for pressure. Pressure बदलेगा आपका। एंथैल्पी बदलेगी, एंथैल्पी को किससे शो करते हैं? एच से, ठीक है, एंथैल्पी बदलेगी। एंट्रोपी बदलेगी, हमने बताया है कि अभी हम केवल परिचय ले रहे हैं, अंदर नहीं जा रहे हैं, केवल हम बता रहे हैं कि ये होती क्या है। We for volume बदलेगा, we for क्या बदलेगा?
Volume.
वॉल्यूम बदल सकता है। टी फॉर टेम्परेचर बदल सकता है, ओके। डब्ल्यू फॉर वर्क हो सकता है, वर्क बदल सकता है, ओके।
Yes.
देखिए वर्क और हीट को हम दोनों को अलग अलग लेंगे यहाँ पे। एच फॉर हीट रहेगा, एच फॉर क्या रहेगा?
Heat.
हीट रहेगा। फिजिक्स में जब आप पढ़ते हो तो क्यू को हीट कर देते हो। फिजिक्स में क्या होती है हीट? क्यू। तो डेल्टा क्यू जो होता है फिजिक्स में होता है change in heat, change in Heat, ठीक है ना।
Heat.
और यहाँ पे एच, सॉरी एच को हीट बोल दिया मैंने, एंथैल्पी क्या बोलूँगा मैं? एंथैल्पी। एच को क्या बोलूँगा? एंथैल्पी। तो डेल्टा एच क्या कहला जाएगा भैया? Change in enthalpy, change in Enthalpy.
Enthalpy.
Enthalpy आपने देख लिया है ना। W for work, W for Work, तो डेल्टा डब्ल्यू क्या होगा?
Work.
Change in work, change in work, change in work. G, G Gibbs free energy, क्या है भैया ये?
Gibbs free energy.
Gibbs free energy, Gibbs free energy. और you internal energy, you क्या है?
Internal energy.
Internal energy. ये थर्मोडायनेमिक्स वेरिएबल हैं और याद रखिएगा फिजिक्स की थर्मोडायनेमिक्स को केमिस्ट्री की थर्मोडायनेमिक्स से मैच नहीं करिएगा। और अभी तो आपको मैंने फिजिक्स की थर्मोडायनेमिक्स पढ़ाई ही नहीं है, तो अच्छी बात है कि आप उनको दोनों को कोरिलेट नहीं कर पाओगे, क्योंकि फिजिक्स की थर्मोडायनेमिक्स अलग है और केमिस्ट्री की थर्मोडायनेमिक्स अलग है। क्लियर हो गया?
Yes.
अब आइए स्टार्ट करते हैं थर्मोडायनेमिक्स। ये तो थर्मोडायनेमिक्स वेरिएबल थे, अब थर्मोडायनेमिक्स के अंदर चलते हैं। सबसे पहले बात करते हैं यूनिवर्स की।
यूनिवर्स दो ही चीज़ों से मिलकर के बना है, एक है सिस्टम और दूसरा है सराउंडिंग। सिस्टम के साथ क्या है?
Surrounding.
Surrounding. System plus surrounding equal to universe.
Universe.
System क्या है? जिस पार्ट को आप कंसीडर कर रहे हो, जिस पार्ट को आप क्या कर रहे हो?
Consider.
Consider. Part under investigation, ऐसा part, part under investigation, part under investigation. Surrounding जो होती है, है ना, ये जो पार्ट सिस्टम जो होता है वो होता है पार्ट अंडर इन्वेस्टिगेशन, जिसकी आप बात कर रहे हैं। जैसे इस, यदि स्कूल आपका पूरा यूनिवर्स है, स्कूल क्या है आपका पूरा Universe, आप जिस क्लास में है वो आपका क्या हो गया?
Universe.
सिस्टम। और क्लास के बाहर की चीज़ें जो भी हैं, ये पूरा का पूरा यूनिवर्स हो गया, ये छोटी सी आपकी क्लास हो गई, आपका सिस्टम हो गया।
Yes.
और ये बाहर का बाहर जो भी इन्वायरमेंट है, स्कूल का, स्कूल के बाहर का, वो सब क्या हो गया? सराउंडिंग हो गया। क्या हो गया वो?
Surrounding.
तो जिसमें इन्वेस्टिगेशन करते हो केवल वो सिस्टम है, ठीक है ना।
Yes, sir.
और सिस्टम को छोड़ करके, except system, except System, system को छोड़ करके जो भी चीज़ बचती है वो क्या होती है?
System.
सराउंडिंग। तो ये मेजर फर्क है सिस्टम और सराउंडिंग के बीच में, कि सिस्टम जो होता है जिसको आप इन्वेस्टिगेट करते हो, जिस पर आप काम करने वाले हो, ठीक है ना, वो सिस्टम है।
Yes, sir.
अब सिस्टम और सराउंडिंग के बीच में बाउंड्री होती है, उन बाउंड्री को आप कई तरीकों से देख सकते हो, ठीक है ना। तो पहले हम बाउंड्री को डिफाइन करते हैं। सिस्टम और सराउंडिंग के बीच में बाउंड्री होती है। तो what is boundary? There is a boundary that can separate system and surrounding. System, ये क्या है अपना भाई? सिस्टम। और ये क्या है इसके बाहर क्या अपना? सराउंडिंग। ये जो दिख रही है ये ग्रीन कलर की, क्योंकि सिस्टम के बाहर कौन बैठा हुआ है? सराउंडिंग। तो ये जो दिख रही है ग्रीन कलर की, ये क्या है जी?
Boundary.
Boundary है। अब ये बाउंड्री कई टाइप की हो सकती है, ये बाउंड्री कई टाइप की हो सकती है। तो इस बाउंड्री के मैं टाइप बता सकता हूं सबसे पहले आपको। तो ये बाउंड्री के कई टाइप है। पहला बाउंड्री का टाइप है डायाथर्मिक। कैसा टाइप है बेटा?
Diathermy.
Diathermic. Diathermic मतलब बिल्कुल टेम्परेचर को जो अंदर वो बाहर, जिसके अक्रॉस टेम्परेचर कितना हो? जीरो हो, है ना। टेम्परेचर चेंज कितना हो जिसके अक्रॉस?
Zero.
Zero हो। ऐसी बाउंड्री को बोलते हैं diathermic boundary. Temperature change equal to zero मतलब T two minus T one equal to zero, बोले तो टी टू इक्वल टू कितना? T one.
Zero.
इसे क्या बोलेंगे? इसे प्योर कंडक्टिंग भी बोलेंगे। क्या बोलेंगे बेटा?
Pure conduct.
Pure conducting. अब आप जानते हैं कि हीट कंडक्ट हो जाती है तो जितना टेम्परेचर यहाँ उतना टेम्परेचर यहाँ। तो एक बाउंड्री हो सकती है डायाथर्मिक। दूसरी जो बिल्कुल टेम्परेचर को ना जान दे, हीट को कंडक्ट ना होने दे। भाई टेम्परेचर ज़ीरो कब होगा? जब हीट कंडक्ट करेगी तभी तो टेम्परेचर का चेंज ज़ीरो होगा ना।
Yes sir.
जब हीट जाएगी एक जगह से दूसरी जगह तभी तो टेम्परेचर का चेंज कितना होगा? ज़ीरो होगा। अगर हीट ना जा पाए तो टेम्परेचर चेंज ज़ीरो कभी नहीं होगा। क्यों भाई, होगा कि नहीं होगा? हीट नहीं जा पाएगी। ये क्या है? प्योरली कंडक्टिंग। प्योरली कंडक्टिंग का उल्टा क्या होता है? एडियाबैटिक। क्या होता है?
Adiabatic.
एडियाबैटिक या इंसुलेटिंग। तो दूसरी टाइप ऑफ बाउंड्री हो सकती है एडियाबैटिक। एडियाबैटिक बाउंड्री, इसे इंसुलेटिंग बाउंड्री भी कहते हैं। क्या बोलते हैं जी? इंसुलेटिंग। दूसरी बाउंड्री टाइप के हम डिजाइन कर सकते हैं। ये हो सकता है कि एक रिजिड बाउंड्री हो। कैसी बाउंड्री हो?
Rigid.
रिजिड। और एक हो सकता है भैया फ्लेक्सिबल। रिजिड मतलब ठोस, जैसे आप घर में अपनी दीवार खींच देते हैं। और फ्लेक्सिबल, पर्दा लगा हुआ है, आ जाओ चले जाओ। मानने के लिए केमिस्ट्री में पर्दा लगाने की कोई जरूरत नहीं है। रिजिड फ्लेक्सिबल हम टाइप ऑफ बाउंड्री पढ़ रहे हैं। एक बाउंड्री हो सकती है रियल बाउंड्री और दूसरी हो सकती है इमेजिनरी। ये टाइप ऑफ बाउंड्री है, ठीक है। तो मेनली हमको यहाँ पर डील करना है डायाथर्मिक और एडियाबैटिक बाउंड्री पर हम ज़्यादा फोर्स करेंगे। तो डायाथर्मिक बाउंड्री क्या होती है? Heat can flow across very easily. ऐसी बाउंड्री जिसमें हीट बड़ी ईजिली आर के पार और पार के आर आ सके,
Yes sir.
और T1 यहाँ टेम्परेचर और T2 और हीट आराम से चली जाएगी, तो T1 equal to T2 means delta T equal to कितना?
T two.
जीरो। इसको बोलते हैं डायाथर्मिक। क्या बोलते हैं इसको?
Dia.
याद रखिएगा फिजिक्स में जहां डाया वर्ड यूज होता है वहां सपोर्ट की भावना आती है। किसकी भावना आती है?
Support.
सपोर्ट। और जहां पैरा वर्ड होता है यहां वहां पे उल्टी विरोध की भावना आती है। ठीक है जी, आपने पढ़ा होगा केमिस्ट्री में कहीं पर डायामैग्नेटिज्म,
Yes sir. Diatomic.
पैरामैग्नेटिज्म, डायामैग्नेटिज्म। वो डाया एटॉमिक वो अलग है, दो एटॉमिक वाला, वो H2 है, वो डाया एटॉमिक अलग है, वो डाई एटॉमिक एक्चुअली। वो क्या है भाई?
Di.
वो डाया एटॉमिक नहीं, वो डाई एटॉमिक है। क्या है वो?
Di.
और एक्चुअली आप डी आई फिर एटॉमिक आ जाता है तो उसको लोग डायटॉमिक बोल देते हैं, है ना, A T O M atom आ जाता है, तो एक्चुअली डाई एटॉमिक है, तो वो डाई अलग है, ये डाया है, ठीक है ना।
Yes.
डाया मतलब सेम बिहेवियर को सपोर्ट करता है। तो मैं डायाटॉमिक, डायाबैटिक, डायाथर्मिक बाउंड्री की बात कर रहा था। Heat can flow easily, very easily, very fast, very fast, easily के साथ वेरी फास्ट ही भी है भाई साहब, वेरी फास्ट।
वेरी फास्ट है। दूसरा, हम बात करते हैं एडियाबैटिक बाउंड्री की। किसकी बात करते हैं? एडियाबैटिक बाउंड्री की। ये देखिए, एडियाबैटिक बाउंड्री जो है वो क्या होती है, इसमें से हीट फ्लो नहीं करेगी। The boundary across which heat can not flow, the boundary across which heat can not flow. अगर हीट फ्लो नहीं करेगी तो डेल्टा क्यू इक्वल टू कितना हो जाएगा भाई? Zero. Delta Q equal to zero. Heat flow नहीं करेगी तो delta Q equal to zero हो जाएगा। हीट फ्लो नहीं करेगी तो डेल्टा क्यू इक्वल टू कितना हो जाएगा? जीरो हो जाएगा। आई बात समझ में आपको? क्योंकि हम हीट को किसके नाम से जानते हैं? क्यू के नाम से। हीट को किसके नाम से जानते हैं? क्यू के नाम से जानते हैं। और अगर हीट फ्लो नहीं करेगी तो delta Q equal to zero. अब हम बात करते हैं टाइप्स ऑफ सिस्टम की। यहाँ तक तो आप लोगों को क्लियर है बिल्कुल ना? कोई दिक्कत हो तो बताइए। यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। अब इसके बाद चलते हैं हम टाइप्स ऑफ सिस्टम की बात करते हैं। Types of system, types of system, types of system मैंने आपको बता दिया। सिस्टम ये था, सिस्टम के बाहर जो कुछ भी है वो सराउंडिंग है। सिस्टम क्या है? एक ऐसी व्यवस्था, एक ऐसा रीजन जो आप कंसीडरेशन में ले रहे हो, उसको आप सिस्टम बोलते हैं। और उसके बाहर की हर एक चीज क्या है? सराउंडिंग है। तो हम टाइप्स ऑफ सिस्टम की बात करते हैं तो इसमें मेजरली तीन प्रकार के सिस्टम होते हैं। सबसे पहले ओपन सिस्टम, दूसरा है क्लोज सिस्टम और तीसरा है आइसोलेटेड सिस्टम। आइसोलेटेड सिस्टम, तीन प्रकार के सिस्टम हैं। तो सबसे पहले डिफाइन करते हैं हम ओपन सिस्टम को कि ओपन सिस्टम क्या होता है। सबसे पहले हम ओपन सिस्टम को डिफाइन करते हैं कि ओपन सिस्टम क्या होता है। तो ओपन सिस्टम में दो चीजें हैं। नंबर वन है मास। हर सिस्टम में दो चीजें हैं, एक है मास और दूसरा क्या है? एनर्जी। अगर मास भी आप एक्सचेंज कर सको, मास भी आप क्या कर सको? एक्सचेंज कर सको, और एनर्जी भी एक्सचेंज कर सको, एनर्जी भी एक्सचेंज कर सको, तो ऐसा सिस्टम क्या कहलाएगा? Open system. अब याद रखिएगा कि एनर्जी के दो एस्पेक्ट हैं। एनर्जी के कितने एस्पेक्ट हैं? दो। एनर्जी दो रूप में आपके सामने थर्मोडायनेमिक्स में आएगी। कितने रूप में? दो रूप में। एनर्जी दो रूप में आपके सामने थर्मोडायनेमिक्स में आएगी, या तो हीट के रूप में आएगी या तो वर्क के रूप में आएगी। आइदर किसके रूप में आएगी? हीट या वर्क। तो याद रखिएगा मास के साथ साथ अगर वर्क का लेन देन हो, किसका लेन देन हो? वर्क का, तो वो सिस्टम क्या है? Open system. कैसा सिस्टम है वो? ओपन सिस्टम है। ठीक है, मास के साथ साथ यदि वर्क का भी लेन देन हो तो वो सिस्टम कहलाएगा ओपन सिस्टम कहलाएगा। मैं एग्जाम्पल आपको बता देता हूं कैसा।
एक आपके पास जार है, ओपन वेसल है। कैसा वेसल है?
Open with
open vessel है। और आपने इसके अंदर गर्म पानी रख दिया है। क्या रख दिया है? गर्म पानी। तो जार के अंदर गर्म पानी, ये आपका हो गया जी सिस्टम। क्या हो गया ये?
system
system हो गया। और इसके जितना बाहर का चीज है वो सब क्या हो गया? सराउंडिंग। ठीक है बच्चों, सराउंडिंग। बिना मैकेनिकल हस्तक्षेप करे, ये नहीं कि मम्मी आई और पानी यहाँ से निकाल के ले गई, बोले कि ये तो सराउंडिंग का काम है, ऐसा कोई हस्तक्षेप नहीं होना चाहिए। अब देखिए क्या है, यहाँ से गर्मी लगेगी और पानी एवेपोरेट होकर के बाहर निकलेगा। बोलिए निकला कि नहीं निकला?
yes sir
तो मांस भी बाहर गया। बोलिए सोनू, पानी गर्म था, पानी क्या था? गर्म था शुरुआत में, मांस तो बाहर गया। पानी रखे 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 रखे, थोड़ी देर के बाद क्या हो जाएगा? ठंडा हो जाएगा। मतलब अंदर की हीट भी बाहर गई कि नहीं गई?
yes sir
बताइए, गई ना। तो ऐसा सिस्टम जिसमें मांस का भी लेन देन हुआ हो, हीट का भी लेन देन हुआ हो, ऐसे सिस्टम को हम क्या बोलते हैं? Open system. क्या बोलते हैं इसको? Open system. तो ओपन सिस्टम के लिए कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें मैं आपको बता देता हूं कि ओपन सिस्टम की रिस्ट्रिक्शन क्या-क्या है। एक बार फिर से इस वेसल को देख लीजिए। ये आपके साथ में ओपन वेसल रखा हुआ है। कैसा वेसल रखा हुआ है?
open vessel
open vessel में ये मास भी बाहर जा रहा है। बोलिए ऐसा नो। तो मास बाहर जाए इसके लिए ज़रूरी है कि इसके जो अपर लेयर की बाउंड्री होनी चाहिए वो कैसी बाउंड्री होनी चाहिए? इमेजिनरी बाउंड्री। कैसी बाउंड्री होनी चाहिए?
imaginary
आपके पहले पेज में बाउंड्री का इंट्रोडक्शन दिया गया, बाउंड्री कितने प्रकार की होती है, इमेजिनरी बाउंड्री। फिर इसके बाद ये जो बाउंड्री दिख रही है ये कैसी इमेजिनरी है कि रियल है?
real
ये रियल है, रियल बाउंड्री। बताइए ये जो रियल, रियल बाउंड्री कैसी होती है? रिजिड बाउंड्री होती है। कैसी होती है?
rigid
rigid boundary होती है, क्योंकि इससे पानी तो आर पार नहीं हो रहा ना, रिजिड बाउंड्री। और ये देखिए क्योंकि टेम्परेचर का लेन देन होगा तभी तो ओपन है, तो ये जो है ये कैसी है बताइए? आइसोलेटेड, इंसुलेटेड है या डायथर्मिक है?
diathermic
तो ये जो बाउंड्री है कैसी बाउंड्री है? ये डायाथर्मिक बाउंड्री है। कैसी बाउंड्री है भाई?
diathermic
diathermic boundary, ठीक है ना। डायथर्मिक इसी को बोलते हैं कंडक्टिंग। क्या बोलते हैं इसको बच्चों?
conducting
conducting boundary. तो ये पहला सिस्टम मैंने आपको बता दिया। पहला सिस्टम था आपका ओपन सिस्टम। अब आइए सेकंड सिस्टम की ओर चलते हैं। सेकंड सिस्टम का नाम है क्लोज्ड सिस्टम।
सेकेंड सिस्टम का नाम है क्लोज सिस्टम। सेकेंड सिस्टम में क्या है, मास तो ट्रांसफर नहीं होगा मगर हीट ट्रांसफर हो जाएगी। सुन रहे हो भाई, मास ट्रांसफर नहीं होगा मगर हीट ट्रांसफर हो जाएगी। तो मास ट्रांसफर न होने के लिए जो बाउंड्री है ऊपर वाली, ये कैसी होनी चाहिए, रियल एंड रिजिड। कैसी होगी?
Real
तो ये ऊपर वाली जो बाउंड्री होगी वो रियल बाउंड्री होगी, रियल बाउंड्री, ठीक है ना, यानी कि रिजिड, जिससे कि मास ट्रांसफर ना हो पाए। और ये जो होगी आउटसाइड भाई साहब, क्योंकि एनर्जी ट्रांसफर हो जाए इसलिए ये वाली बाउंड्री कैसी होगी बोलो, कंडक्टिंग। कैसी होगी?
Conductive.
Conducting diathermic, diathermic, ठीक है। So in this system mass can be exchange, mass can be exchange.
Exchange.
मैंने दोनों बात करी है, लेन देन।
Mass
Mass can not, mass can, mass can not be exchange, mass exchange नहीं होगा क्योंकि देखो सॉलिड बाउंड्री ऊपर Real boundary है, but energy can be exchange, energy can be exchange.
नहीं Yes sir.
यहां से एनर्जी क्या हो सकती है, आ जा सकती है। क्लियर हुआ कि नहीं हुआ? इसका एग्जाम्पल देखते हैं। एक पानी का बॉटल, सिंपल पेप्सी की जो बॉटल आती है आपकी आधा लीटर वाली, पानी का बॉटल भरिए गरम, पानी का बॉटल भरिए गर्मा गर्म बॉटल, थोड़ा गुनगुना पानी, ऊपर से टैप लगा दीजिए, ऊपर से क्या लगा दीजिए, टैप लगा दीजिए।
Yes.
कितना भी गर्म पानी है थोड़ी देर के बाद आएंगे, एनर्जी ट्रांसफ़र कर देगा एटमॉस्फेयर को, सराउंडिंग को एनर्जी ट्रांसफ़र कर देगा और नॉर्मल हो जाएगा पानी। हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा? आप स्कूल भी ले जाते होंगे ठंडा पानी या गर्म पानी। अगर ठंडा पानी होता होगा तो एटमॉस्फेयर से एनर्जी लेता होगा, और गर्म पानी होगा तो एटमॉस्फेयर को एनर्जी देता होगा, और थोड़ी देर के बाद नॉर्मल टेम्परेचर पे आ जाएगा। आ जाएगा कि नहीं आएगा? मगर पानी उतना का उतना ही रहेगा कि बढ़ जाएगा कि घट जाएगा?
नहीं Yes sir.
उतना ही रहेगा भाई, पानी उतना का उतना ही रहेगा, मतलब मास ट्रांसफर नहीं हुआ है, मास का एक्सचेंज नहीं हुआ है, मगर एनर्जी का एक्सचेंज हो गया है। यकीन मानो दस साल बाद भी आप आओगे यदि बॉटल रख दोगे, पानी उतना ही रहेगा, ठीक है ना।
Yes.
मतलब टोटल जो अंदर जो भी है उसका मास वही रहेगा, चाहे अंदर पानी बचा है या उसके जो भी बन चुके हैं, मास वही रहेगा।
Yes sir.
आई बात जी समझ में?
Yes.
कोई दिक्कत? तो mass can not be exchange but energy can be exchange, ठीक है, क्लियर है।
Yes sir.
एक इसका एग्जाम्पल देखते हैं, एक इसका एग्जाम्पल देखते हैं।
देखिए, अगर आपके पास एक सिलेंडर पिस्टन असेंबली है, ये आपके पास सिलेंडर है और ये आपके पास लगा हुआ है इसके ऊपर पिस्टन, ठीक है। इनिशियली जो पिस्टन था वो यहाँ पर था, ठीक है जी। इनिशियली पिस्टन जो है ये यहाँ पर था, ये देखिए इस जगह पे था, ठीक है जी। अब ये जो वॉल है, इस वॉल को हम यहाँ पे क्या ले रहे हैं? इंसुलेटिंग वॉल। कैसी वॉल ले रहे हैं?
Insulating.
Insulating wall, insulating wall. दो चीजें मैंने बताई थी, मास, एनर्जी, ठीक है जी। मास का लेन देन तो संभव है नहीं, एनर्जी का लेन देन होगा। एनर्जी दो फॉर्म में एक्सप्रेस होती है, एक हीट, दूसरा वर्क, दूसरा वर्क। अब आइए देखिएगा, यहां पर गैसेस के मॉलिक्यूल हैं। गैसेस के क्या हैं?
Molecule.
मॉलिक्यूल हैं, ठीक है बच्चों। गैसेस के मॉलिक्यूल इस पिस्टन पर क्या लगाएंगे? फोर्स लगाएंगे या प्रेशर एक्सर्ट करेंगे। फोर्स से बनेगा प्रेशर, फोर्स से क्या बनेगा?
Pressure.
Because pressure is equal to force per unit area. तो भैया यहां पे क्या लगाएंगे? प्रेशर लगाएंगे, ठीक है ना। अब ये क्या करेगा, इसके प्रेशर से ये पिस्टन जो है ऊपर हो जाएगा। बोलिए ऐसा नो, क्लियर है? इसके पिस्टन से ये प्रेशर क्या हो जाएगा? ऊपर हो जाएगा, हो जाएगा। तो गैस के मॉलिक्यूल ने क्या करी, अपनी एनर्जी गेन करी कि लूज करी?
Lose.
लूज करी। क्या करी? लूज करी। आई बात समझ में ना? और ये पिस्टन ऊपर चला गया, और पिस्टन का कनेक्शन किससे है भाई साहब? एटमॉस्फेयर से है। किससे है?
Atmosphere.
एटमॉस्फेयर से है या सराउंडिंग से है? किस पे है? सराउंडिंग पे। तो एक तरीका देखा जाए तो गैस ने किस पर काम किया? सराउंडिंग पर काम किया। किस पर काम किया?
Around.
सराउंडिंग पर। मतलब सराउंडिंग को इसने वर्क दे दिया। सराउंडिंग को क्या दे दिया?
Work.
वर्क दे दिया। गया ना? मतलब हीट नहीं गई डायरेक्टली, जो आप सोच रहे थे कि सर वर्क कैसे होगा। तो मास तो रिजर्व है। मास क्या है बच्चों?
Reserve.
रिजर्व है। देख रहे हैं कि आप मास बिल्कुल नहीं बदल रहा है, मास एज इट इज वैसे का वैसे है, ठीक है ना। मास एज इट इज वैसे का वैसे है, मगर गैस ने वर्क किया है किसके ऊपर? सराउंडिंग के ऊपर। किसके ऊपर किसके ऊपर वर्क किया है?
Surrounding.
Surrounding के ऊपर। समझ में आ गई मेरी बात? अब एक चीज यहाँ से और याद रख लो भाई, जब इतनी बात कर ली है तो एक चीज यहाँ पे और याद रख लो। क्या यहाँ पे गैस क्या हो रही भैया? गैस फैल रही है। गैस पहले यहाँ तक थी, अंदर थी कि नहीं थी? बोलो। गैस यहीं तक थी ना, फिर गैस जब इसको धकेल देगी तो गैस यहाँ तक आ जाएगी कि नहीं आएगी?
Yes, sir.
तो बहुत बढ़िया बात मैं बोलने जा रहा हूँ जो तुम्हें बहुत तुमको दिक्कत देती है हमेशा। बोलो क्या हो रहा है? एक्सपेंशन हो रहा है कि कॉन्ट्रैक्शन हो रहा है?
Expansion.
बहुत बढ़िया, क्या हो रहा है?
Expansion.
Expansion हो रहा है। एक्सपेंशन को हिंदी में बोलते हैं प्रसार। क्या बोलते हैं बेटा? प्रसार, यानी फैलाव, फैलना हो रहा है। बोलो हाँ या ना? एक्सपेंशन हो रहा है। कौन काम कर रहा है?
Gaseous
gas काम कर रही है। गैस किसका पार्ट है? सिस्टम का। कौन काम कर रहा है? गैस काम कर रही है। कौन काम कर रहा है?
Gas.
Work done by gas, work done by gas.
Gas.
Gas काम कर रही है किस पर? ऑन सराउंडिंग, ऑन Surrounding मतलब एक तरीके से सिस्टम वर्क ऑन सराउंडिंग।
Surround.
बोलो है ना? तो सिस्टम खर्चा करेगा, सिस्टम खर्चा करेगा और ये खर्चे का लाभ उठाएगा।
करेगा।
समझ रहे हो ना? मतलब सिस्टम का क्या होगा? सिस्टम वर्क डन करेगा। मतलब सिस्टम के खाते में क्या आएगा? वर्क डन, वर्क डन। और सराउंडिंग के खाते में क्या आएगा? वर्क गेन। बोलो समझ में आया कि नहीं आया? सिस्टम के खाते में क्या आएगा? वर्क डन। और सराउंडिंग के खाते में क्या आएगा?
Work
बोलो अच्छे समझ में आया? तो बताओ एनर्जी कौन लूज करेगा? सिस्टम की surrounding. System lose energy, system lose energy.
Lose.
पक्की बात भाई। And surrounding
Gain energy.
Gain energy. समझ में आया बेटा?
Yes, sir.
याद रखिएगा भैया। तो जब भी एक्सपेंशन होगा तो काम किस पे होगा? सराउंडिंग पे। और काम कौन करेगा?
System.
System. और जब भी कॉन्ट्रैक्शन होगा, ये देखिए पहले यहाँ पर गैस थी और ठूंस करके इसको मतलब दबा करके यहाँ पर ले आए। बोलो हाँ। तो किस पर काम हुआ? सिस्टम पर। किस पर काम हुआ?
System पर.
सिस्टम पर। समझ गए ना? किसने काम किया?
Surrounding.
Surrounding ने। किस पर काम किया?
System.
System पर। वर्क कौन लिया? सिस्टम। वर्क कौन लिया?
System.
Work किसने दिया?
Surrounding.
Energy किसकी बढ़ी? सिस्टम की। एनर्जी किसकी घटी?
Surrounding.
तो दो चीजें होती हैं, work done on the system and work done by the system. तो जब done by, done by system, होगा। सिस्टम के द्वारा किया जाए कार्य तो क्या होगा बोलो? एक्सपेंशन। और डन ऑन सिस्टम होगा, सिस्टम पर काम किया जाए ऑन, तो क्या होगा बच्चों? कॉन्ट्रैक्शन। क्या होगा? कॉन्ट्रैक्शन। बोलो अच्छे समझ में आया कि नहीं आया? तो ये दो महत्वपूर्ण बातें हैं, इनको याद रखिएगा। अब आइए चलते हैं, दो प्रकार के सिस्टम देख लिए हैं हमने। एक सिस्टम देख लिया आपने ओपन सिस्टम, एक सिस्टम देख लिया आपने क्लोज सिस्टम। अब नेक्स्ट सिस्टम की ओर चलते हैं जिसका नाम आपने सुना होगा, क्या नाम होता है बोलिए? Isolated system. Isolated system. एक में देखा कि मास भी ट्रांसफर हुआ, एनर्जी भी ट्रांसफर हुई। एनर्जी के दो रूप बारंबार आपको बताता रहूँगा, एक एक तो हीट है, एक तो वर्क है। अब बार बार मन आपका कहेगा एनर्जी बराबर हीट, एनर्जी बराबर हीट, जहाँ गर्म लगे वही एनर्जी है। नहीं, मन को समझाइए, एनर्जी बराबर हीट नहीं है, एनर्जी बराबर वर्क भी है। यहाँ पर देखिए हीट का कोई लेन देन नहीं हुआ है, किसका लेन देन हुआ? वर्क का। तो आइसोलेटेड सिस्टम की बात कर रहे हैं, a system that can neither exchange mass nor energy, neither mass nor energy. भैया जो मास न मास का एक्सचेंज करे न एनर्जी का एक्सचेंज करे, ऐसे सिस्टम को हम बोलते हैं क्या? आइसोलेटेड। बेटा ऐसा कोई सिस्टम प्रैक्टिकली संभव नहीं है, ऐसा कोई सिस्टम प्रैक्टिकली संभव नहीं है। समझ में आ गया जी? फिर भी कुछ हद तक आप जो थर्मस फ्लास्क होता है, कुछ देर तक के लिए वो थर्मस फ्लास्क जिसमें आप पानी लेकर के जाते हैं आजकल, मिल्टन की बॉटल देखे हो जी, Milton की बॉटल जो है जिसमें आप गर्मा गर्म पानी लेकर के जाते हो, गुनगुना पानी ठंड के समय में या बाहर सफ़र में जाते हो, चार घंटे बाद भी खोलते हो तो उससे भाप निकलती है।
Yes sir.
निकलती कि नहीं निकलती?
Yes sir.
मतलब पानी भी उतना था और उसकी हीट भी उतनी है, मतलब कुछ भी चेंज नहीं हुआ है सिस्टम, ना तो इसका एक्सचेंज मास हुआ है ना तो इसकी एनर्जी हुई है। तो ऐसे सिस्टम के लिए क्या ज़रूरी है? ऊपर की बाउंड्री कैसी होगी भैया? एडियाबैटिक। कैसी होगी? एडियाबैटिक। एडियाबैटिक, एडियाबैटिक मतलब कि आइसोलेटेड, आइस, इंसुलेटेड बाउंड्री। क्यों? एनर्जी का एक्सचेंज ना हो, delta Q is equals to not equal to delta Q equal to zero, sorry delta Q equal to zero. और दूसरा बाउंड्री कैसी होनी चाहिए? रियल। कैसी होनी चाहिए? इमेजिनरी नहीं कि नीचे से खुल जाए, ये देखिए कि मास चला जाए। कैसी बाउंड्री हो भैया? रियल बाउंड्री हो, तो रियल बाउंड्री। आई बात समझ में?
Yes sir.
ठीक, चलिए अब आगे पढ़ते हैं। ये हो गया है। अगला क्वेश्चन, ये टॉपिक अपना टाइप ऑफ सिस्टम यहाँ पे कंप्लीट हो जाता है। टाइप ऑफ सिस्टम यहाँ पे कंप्लीट हो गए हैं। अभी I hope यहाँ तक आपको कोई डाउट तो नहीं ना। टाइप ऑफ सिस्टम में तीन टाइप के सिस्टम मैंने बता दिए हैं। अगला टॉपिक क्या है? अगला टॉपिक है properties of a thermodynamic system. Properties of a thermodynamic system. Thermodynamic system की प्रॉपर्टीज क्या क्या है? Properties of a thermodynamic system. Thermodynamic system दो प्रकार के होते हैं, एक एक्सटेंसिव और एक इंटेंसिव। बल्कि ये कहना चाहिए कि थर्मोडायनेमिक सिस्टम की दो प्रॉपर्टी होती हैं, एक एक्सटेंसिव और एक इंटेंसिव। एक एक्सटेंसिव एक इंटेंसिव, ठीक है ना। जैसे कि ऐसी प्रॉपर्टी, फर्स्ट यदि हम प्रॉपर्टी की बात करें एक्सटेंसिव प्रॉपर्टी की, the properties that depends on amount of matter, the properties that depends amount of matter, amount of matter, the properties that depends on amount of matter, ठीक है ना, और size of sample, size of Sample, जो अमाउंट पे डिपेंड करे, अमाउंट पे डिपेंड करे, अमाउंट ऑफ मैटर पे डिपेंड करे या साइज ऑफ सैंपल पे डिपेंड करे।
Sample.
ठीक, इसको ऐसे समझा जाए कि कुछ चीज़ें होती हैं जो अमाउंट पे डिपेंड करती हैं, मैटर के अमाउंट पे डिपेंड करती हैं। जैसे कुछ एग्जाम्पल, जैसे अमाउंट क्या होता है, सीधा सीधा अमाउंट का ताल्लुकात किससे है? मास से है। अमाउंट ज़्यादा होगा तो क्या ज़्यादा होगा? मास ज़्यादा होगा। बोलिए ऐसा नो।
Yes.
अमाउंट ज़्यादा होगा तो क्या होगा? मास ज़्यादा होगा। अगर अमाउंट ज़्यादा होगा तो भैया वॉल्यूम भी ज़्यादा होगा। अमाउंट ज़्यादा होगा तो क्या होगा?
Volume.
अमाउंट ज़्यादा होगा तो नंबर ऑफ मोल भी ज़्यादा होंगे। बोलिए हाँ है ना।
Yes.
अमाउंट ज़्यादा होगा तो नंबर ऑफ मोल भी क्या होंगे? ज़्यादा। एक फिजिक्स में फार्मूला आता है heat capacity. Heat capacity equal to होता है mass multiplied by specific heat, M C या M into S, M into S. ये, ये स्पेसिफिक हीट, हीट कैपेसिटी आपको जब पढ़ाई जाएगी फिजिक्स में तब आएगा। ठीक है,
Yes sir.
तो भैया ये डिपेंड करता है किस पे? मास पे या अमाउंट ऑफ मैटर पे, अमाउंट ऑफ मैटर पे।
Matter.
ठीक है ना? तो ऐसी क्वांटिटी जो अमाउंट ऑफ मैटर पे डिपेंड करे, ऐसी क्वांटिटी को बोलते हैं एक्सटेंसिव, एक्सटेंसिव प्रॉपर्टीज। क्या बोलते हैं उन प्रॉपर्टीज को?
Extensive.
एक्सटेंसिव प्रॉपर्टीज बोलते हैं। और कुछ प्रॉपर्टी होती हैं, है ना, जो अमाउंट ऑफ मैटर पे डिपेंड नहीं करती हैं, जो अमाउंट ऑफ मैटर पे डिपेंड नहीं करती हैं। आइए देखिए कैसे। ये खरबूजा है मेरे पास, खरबूजा नहीं तरबूज, ये एक तरबूज है। तरबूज का मास इसके अंदर के अमाउंट पे डिपेंड करेगा। बोलो जी हाँ या ना, किसके अंदर कितना अमाउंट है, यस और नो। मगर मैं कहूँगा तरबूज की मिठास, तरबूज की मिठास इसके अमाउंट ऑफ मैटर पे डिपेंड नहीं करेगी। ठीक है,
Yes sir.
अगर आप एक ही तरबूज, एक ही, उम, प्रजाति के तरबूज लेते हो तो चाहे छोटा तरबूज हो चाहे बड़ा तरबूज हो, भाई साहब दोनों तरबूज समान मिठास के होंगे। बोलो जी हाँ है ना।
Yes.
अगर मैं तरबूज की डेंसिटी की बात करूँ, तरबूज का घनापन, तो तरबूज का घनापन दोनों तरबूजों में बराबर ही होगा। बोलिए यस और नो, चाहे वो बड़ा तरबूज हो चाहे छोटा तरबूज हो, क्योंकि डेंसिटी इज इक्वल टू होती है mass upon Volume, mass upon Volume.
Volume. Volume.
ठीक है, समंदर कितना भी बड़ा हो, शुरू से लेकर के अंत तक उसकी डेंसिटी क्या होती है? हमेशा सेम होती है। क्या होती है भाई साहब? डेंसिटी सेम होती है। क्लियर हो गया? तो कुछ प्रॉपर्टी होती हैं जो मैटर पार्टिकल पर डिपेंड नहीं करेंगी, संख्या पर डिपेंड नहीं करेंगी। बोलिए ऐसा नो, उनको हम बोलेंगे इंटेंसिव प्रॉपर्टीज।
Yes sir.
क्या बोलेंगे उनको हम?
Intent.
इंटेंसिव प्रॉपर्टीज। तो which does not depend on the size of sample, तो क्या डेफिनेशन बनेगी? The properties which does not depend on size of sample और अमाउंट ऑफ मैटर और अमाउंट ऑफ मैटर, है ना। Example density, example refractive index. भैया रिफ्रैक्टिव इंडेक्स किसी मटेरियल का होता है, किसका होता है?
Material.
मटेरियल का, उसको अमाउंट से कोई मतलब नहीं है। एग्जाम्पल स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी, स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी जिसको सी बोलते हो आप, फिक्स होती है पानी की। पानी की कितनी होती है? फिक्स होती है स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी। वेपर की फिक्स होती है, पानी की शायद 80 होती है यार, देख लेना मेरे को पता नहीं है। और वेपर की स्पेसिफिक हीट 540 होती है, ऐसा कुछ होती है, देख लेना आप लोग। बिल्कुल फिक्स होती है, चाहे एक किलो पानी लो, चाहे एक ग्राम पानी लो, चाहे आधा किलो पानी लो, स्पेसिफिक हीट उतनी ही रहेगी। समझ में आ रहा ना? स्पेसिफिक हीट उतनी ही रहेगी, ठीक है ना। तो आपको क्लियर हो गया ये। अब आइए देखते हैं, हम कुछ कंपैरिजन करते हैं, comparison of few properties of thermodynamic system. Thermodynamic system की कुछ प्रॉपर्टीज का कंपैरिजन करते हैं, तो टॉपिक बनाएँगे comparison of few properties of a thermodynamic system. हम थर्मोडायनेमिक सिस्टम की कुछ प्रॉपर्टीज को कंपैरिजन करेंगे। इधर पे हम लिखते हैं एक्सटेंसिव और इधर पे हम लिखते हैं इंटेंसिव। आप अपने मन से जवाब सोचिएगा कि कौन सी प्रॉपर्टी एक्सटेंसिव है, कौन सी प्रॉपर्टी इंटेंसिव है। वॉल्यूम एक्सटेंसिव है, वॉल्यूम क्या है?
Extensive.
एक्सटेंसिव है। टेम्परेचर, टेम्परेचर किस पे आएगी? देखिए हीट अलग है, टेम्परेचर अलग है, समझ गए ना?
Intensive.
हाँ, टेम्परेचर इंटेंसिव है, टेम्परेचर इंटेंसिव। जो हीट कैपेसिटी है या amount of heat delta Q, heat capacity, heat capacity का मतलब समझते हो? एक गंजा पानी गर्म करने में कम हीट लगेगी, तो दो गंजा पानी गर्म करने में ज्यादा हीट लगेगी, क्योंकि यहाँ पे मैटर बढ़ गया है, क्योंकि यहाँ पे मैटर बढ़ गया है, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे मैटर बढ़ गया है, तो एक्सटेंसिव हीट कैपेसिटी क्या हो जाएगी? Extensive. Then number of mole किस पे आएगी भैया? एक्सटेंसिव पे, ठीक है। देन प्रेशर, प्रेशर किस पे आएगा भाई?
Intensive.
प्रेशर इंटेंसिव पे आएगा। प्रेशर इक्वली डिस्ट्रीब्यूट होता है, चाहे मैटर ज्यादा हो चाहे कम हो, इंटेंसिव पे आएगा। नंबर ऑफ मोल हो गया। इसके बाद देखिए एनर्जी, किसी भी टाइप की एनर्जी हो, ठीक है ना, एनर्जी मास पे डिपेंड करती है, याद है, M L T to the power minus two, याद आया कुछ? मास आता है ना, तो मास आता है तो एनर्जी जो होती है क्या होगी, एक्सटेंसिव प्रॉपर्टी होगी। एनर्जी में क्या क्या आ गया भैया, हीट आ गया, वर्क आ गया। एनर्जी का अगला टाइप बोलो एंथैल्पी, अगला टाइप बोलो एंट्रोपी, ठीक ना, Gibbs free energy,
Energy
okay, internal energy. सब भैया जितनी भी टाइप की एनर्जी है सबकी सब मास पे डिपेंड करती है, ठीक है, सब किस पे डिपेंड करती हैं, मास पे। अब देख लीजिए कुछ इंटेंसिव प्रॉपर्टीज, प्रेशर तक बता दिया था, प्रेशर के बाद देखिए डेंसिटी, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स, ये फिजिक्स का टाइप टॉपिक है, इंडेक्स, ठीक है ना, रिफ्रैक्ट, विस्कोसिटी क्या है भैया ये, viscosity, गाढ़ापन, ये प्रॉपर्टी होती है भैया, विस्कोसिटी मटेरियल की प्रॉपर्टी है, आपने पढ़ा होगा।
velocity viscosity
स्पेसिफिक रेजिस्टेंस याद आया, स्पेसिफिक रेजिस्टेंस, अरे भैया मटेरियल प्रॉपर्टी है, थोड़ा सा स्टील लो या किलो भर स्टील ले लो, स्पेसिफिक रेजिस्टेंस उतना ही रहेगा। इलास्टिसिटी क्या है, material की प्रॉपर्टी है, थोड़ा सा प्लास्टिक लोगे तो भी उसकी इलास्टिसिटी उतनी होगी सटक की, थोड़ा सा स्टील होगा इलास्टिसिटी उतना ही निकलेगी जितनी है,
elasticity yes sir
ठीक है ना। और बड़ा सा स्टील का रॉड लोग लोग तो भी इलास्टिसिटी उतनी ही निकलेगी, बोलिए हाँ है ना,
yes sir
clear ना, हाँ, elasticity. Then specific heat capacity, specific heat capacity, specific heat capacity, क्योंकि लग गया स्पेसिफिक मतलब एक ग्राम एक के लिए हो गई तो फिक्स रहती है स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी।
capacity
नेक्स्ट अगला है सेवेंथ पॉइंट है मोलैरिटी। मोलैरिटी क्यों? क्योंकि भैया ये पर यूनिट वॉल्यूम की निकलती है, किसकी निकलती है? पर यूनिट वॉल्यूम की। मोलैरिटी ये सब निकलते हैं पूरे सोल्यूशन के लिए। मोलैलिटी, मोलैलिटी ये बिल्कुल फिक्स होते हैं। यहाँ का एक चम्मच निकालोगे उतना ही मीठा निकलेगा, इधर का भी उतना ही मीठा निकलेगा, उतना ही नमकीन निकलेगा। और जब ये क्या है, कॉन्सेंट्रेशन है भैया, क्या है ये?
concentrate
concentration. और ये पूरे सोल्यूशन की एक ही निकलती है, ऐसा नहीं कि इधर की अलग हो गई इसकी अलग हो गई। मोलैरिटी, अब मोलैरिटी के अलावा कौन कौन से होते हैं भैया कंसंट्रेशन टर्म? मोलैलिटी, molality समझ गए ना, मोल फ्रैक्शन, वो तो फ्रैक्शन है ही है भैया, फ्रैक्शन, नॉर्मेलिटी समझ गए ना, normality and all concentration terms.
molality
और जितने भी कंसंट्रेशन टर्म आते हैं ये सबके सब क्या होते हैं?
intensive
नॉर्मेलिटी और जितने भी कंसंट्रेशन टर्म आते हैं ये सब के सब हमारे होते हैं एक्सटेंसिव। कैसे होते हैं? सॉरी इंटेंसिव। कैसे होते हैं ये?
Intense.
इंटेंसिव होते हैं। ठीक है,
Yes sir.
अब एक बात मैं आपको बता दूं, एक ट्रिक है, ये एक ट्रिक है, extensive upon extensive equal to intensive, equal to intensive. देखिए कैसे, number of molarity equal to number of mole per unit volume, number of mole per unit. भैया नंबर ऑफ मोल तो पार्टिकल पे डिपेंड करता है, मतलब कौन सी है? एक्सटेंसिव। और वॉल्यूम क्या होता है? वही पार्टिकल पे डिपेंड करता है, जितना ज्यादा माल उतना ज्यादा वॉल्यूम। ये भी क्या होगा भैया? एक्सटेंसिव। और एक्सटेंसिव एक्सटेंसिव कट गए, मोलैरिटी पूरे सोल्यूशन की होती है, हर जगह एक जैसी होती है, तो क्या हो गया ये? इंटेंसिव। क्या हो गया ये?
Intense.
इंटेंसिव। क्या हो गया ये? इंटेंसिव। तो extensive upon extensive equal to क्या हो गया?
Intense.
इंटेंसिव। वही formula, mole equals to N upon V, number of mole per unit volume.
Volume.
ठीक है, सवाल आया एक बार एग्जाम में कि मोलर एंट्रोपी किसी ने सुनी नहीं थी, मोलर एंट्रोपी, मोलर एंट्रोपी बताओ भाई सब कैसी है?
Entropy.
एक्सटेंसिव है, इंटेंसिव है? तो मोलर एंट्रोपी मतलब कि पर मोल की एंट्रोपी, यानी entropy per unit mole, entropy per unit mole. तो भैया आपको पता है एंट्रोपी भी कैसी है? एक्सटेंसिव। नंबर ऑफ मोल भी क्या है?
Extensive.
एक्सटेंसिव अपॉन एक्सटेंसिव क्या हो गया भैया?
Intensive.
इंटेंसिव। ठीक है ना, एक्सटेंसिव अपॉन एक्सटेंसिव क्या होता है? इंटेंसिव। पीएच, पीएच, पीएच को के लिखा ऐसे जाता है, देखा होगा आपने पीएच वैल्यू। और पीएच की वैल्यू आ गई है तो बात कर लेते हैं। पीएच होता है भैया minus of log hydrogen plus ion की कंसंट्रेशन को क्या बोलते हैं हम लोग? पीएच।
Yes sir.
भैया क्या बोला मैंने? कंसंट्रेशन। कंसंट्रेशन क्या होती है भैया?
Intensive.
इंटेंसिव। कैसी होती है?
Intense.
इंटेंसिव। तो ये इंटेंसिव हो गई, ठीक है ना, कैसी प्रॉपर्टी हो गई?
Yes sir.
इंटेंसिव। तो ये सारी चीजें हमको ध्यान में रखनी चाहिए, इसके बढ़िया बढ़िया क्वेश्चन एग्जाम में आते हैं। आइए देखते हैं कुछ क्वेश्चन। एक क्वेश्चन आया हमारे एग्जाम में, क्वेश्चन क्या है मैं लिख रहा हूं, देखिए क्वेश्चन है, which of the following is extensive property, एक्सटेंसिव प्रॉपर्टी एक्सटेंसिव मतलब कि जो नंबर ऑफ़ पार्टिकल पे डिपेंड करे। समझ गए ना? एक्सटेंसिव मतलब नंबर ऑफ़ पार्टिकल पे। गब्बर सिंह को याद कर लिया करो, एक्सटेंसिव याद आए। गब्बर सिंह ने क्या पूछा था? कितने आदमी थे? क्या पूछा था? कितने आदमी थे? कितने मतलब नंबर ऑफ़, कितने मतलब नंबर ऑफ़। तो देखिए, सबसे पहला जो क्वेश्चन है वो मैं दे रहा हूँ, specific heat capacity. Specific heat capacity बताइए, एक्सटेंसिव है कि इंटेंसिव है?
Capacity
ये देख लो भैया, जहाँ भी वर्ड लग जाए स्पेसिफिक मतलब क्या है वो? इंटेंसिव। फॉर्मूला देखो स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी का, स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी का फॉर्मूला देख लो भैया। टोटल हीट निकाली जाती है, total heat Q equal to होता है, बोलो एम, एम मतलब mass, S M S delta T, M S delta T, ठीक है भाई, एम एस डेल्टा टी। इसका पूरा नाम है, एस को बोलते हैं ग्राम स्पेसिफिक हीट। क्या बोलते हैं?
gram spec
Gram specific heat. तो मैं निकालता हूँ एस इक्वल टू क्यू के नीचे चले जान दो, Q upon M delta T, Q upon M delta T. अब देखिए क्यू क्या होती है? हीट। तो हीट क्या होती है बोलो? एक्सटेंसिव। ये भी क्या होती है? एक्सटेंसिव। एक्सटेंसिव से एक्सटेंसिव, और टेम्परेचर चेंज आपको पता है इंटेंसिव होता है, तो इसका तो बेचारे का कोई लेना देना है नहीं। तो आंसर बोलो क्या आ गया? इंटेंसिव आ गया। क्या आ गया आंसर?
intensive
intensive. ठीक है, क्लियर है? क्लियर नहीं है क्लियर? अगला क्वेश्चन क्या पूछ, ये जेई का क्वेश्चन जो मैं आपको करा रहा हूं, ये जेई में आया हुआ क्वेश्चन है। सेकंड क्वेश्चन बोला उन लोगों ने गिब्स फ्री एनर्जी। बोलो जी, बता चुका हूं। गिब्स फ्री एनर्जी क्या है? एक्सटेंसिव है। गिब्स फ्री एनर्जी क्या है? एक्सटेंसिव है, ठीक है ना। अगला पूछा, बोला electromot electromotive force, electromotive force, electromotive force आपको कब पढ़ोगे आप? ट्वेल्थ क्लास में पढ़ोगे। इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स, इसे बोलते हैं ईएमएफ। क्या बोलते हैं? ईएमएफ। पोटेंशियल के इक्वल होता है, potential V equal to W by Q, W by Q, W मतलब एनर्जी, ये क्या है? एक्सटेंसिव। क्यू चार्ज, चार्ज किस पे डिपेंड करता है? चार्ज कहाँ आता है? मास के ही ऊपर तो आता है, इलेक्ट्रॉन के ऊपर मास है ही है, तो जितना ज्यादा मास होगा उतना ज्यादा चार्ज होगा, तो ये भी क्या होगा? एक्सटेंसिव। दोनों कैंसिल हो गए, आंसर क्या आया?
intensive
Intensive. Then fourth, dielectric constant, dielectric constant, dielectric constant. भाई डाइइलेक्ट्रिक कांस्टेंट ये प्रॉपर्टी होती है मटेरियल की, चाहे थोड़ा पानी ले लो, चाहे ज्यादा पानी ले लो, चाहे महासागर ले लो, पानी का डाइइलेक्ट्रिक कांस्टेंट जिसे एप्सिलॉन डाइइलेक्ट्रिक कांस्टेंट के लिए, और पानी मतलब वाटर कितना होता है? 81 होता है, मास पे डिपेंड नहीं करता।
eight
चाहे एक चम्मच पानी ले लो, चाहे सौ चम्मच पानी ले लो, चाहे पूरा का पूरा महासागर ले लो पानी का, डाइलेक्ट्रिक कांस्टेंट कितना होगा? 81। ठीक है ना? जहर जहर होता है, सांप का बच्चा काटे तो भी मरोगे, कोबरा का बच्चा काटे इलाज ना कराए तो, और बूढ़ा कोबरा काट दिया सौ साल का, ग्रैंडफादर कोबरा, दादा पूरे फैमिली का, तो भी मरना है। समझ गए ना? जहर जहर होता है। तो जहर की प्रॉपर्टी है ये भाई साहब, नंबर ऑफ पार्टिकल पे डिपेंड नहीं करेगी, है ना। मतलब इसको फीलिंग से पकड़ो इसको। अब आप ये मत बोलो, सोचने लगो कि सर वो छोटा कोबरा तो कम जहर छोड़ेगा। हाँ छोड़ेगा ना, और बड़ा कोबरा तो ज़्यादा जहर छोड़ेगा, वो दस एम एल छोड़ देगा ऐसा कुछ। तो अमाउंट ज़्यादा हो जाएगी तो असर ज़्यादा करेगा, मगर फीलिंग पकड़िए यहाँ पे कि पानी का डाइलेक्ट्रिक कांस्टेंट, जैसे नमक खारापन, यदि मैं बोलूँ खारापन क्या है, एक्सटेंसिव है कि इंटेंसिव है? इंटेंसिव है। खारापन पानी का अमाउंट पे डिपेंड नहीं करता है। एक डब्बा पानी ले लो समुंदर का और बाकी समंदर छोड़ दो, टेस्ट करो किसका खारापन ज़्यादा होगा, समंदर का या डब्बे के पानी का, या दोनों का बराबर होगा? बोलो। नहीं पता। अब इसमें क्या नहीं पता यार। समंदर पूरा ले लिया, उसका एक चम्मच पानी उसका ले लिया, और समंदर से एक डब्बा पानी ले लिया और उससे एक चम्मच पानी निकाला, दोनों का पानी में कौन खारा होगा?
यस समुंदर का।
समुंदर का खारा होगा।
खारा सेम।
दोनों का सेम होगा भाई। क्या होगा दोनों का?
Same.
नहीं होगा क्या? सोच के बताओ यार। अरे दोनों का सेम होगा यार। नमक इसमें भी घुला था और नमक वही वाला तो उसमें घुला था।
Yes sir.
हाँ जी, आपने घर में शरबत बनाया एक जग, एक जग क्या बनाया, और एक जग शरबत अच्छे से मिलाने के बाद आपने एक जग का शरबत से थोड़ा सा इसमें एक गिलास में या किसी जार में भर दिया।
Sir
फिर आपने एक बंदे को खड़ा करके कहा टेस्ट करो, इसको एक, एक स्पून इसको पिलाया और एक स्पून इसको पिलाया, बोलो ज़्यादा मीठा कौन?
सेम हो।
सेम।
Yes sir.
तो ये कौन सी प्रॉपर्टी है? इंटेंसिव। कौन सी प्रॉपर्टी है?
Intensive.
जो मास पे डिपेंड ना करे, जो मास पे डिपेंड ना करे, उसको बोलते हैं अपन इंटेंसिव प्रॉपर्टी।
ना
चलिए ठीक है, आ गया समझ में। अब पढ़ते हैं type of variable, type of Variable या टाइप ऑफ फंक्शन, ठीक है ना।
variable.
तो टाइप ऑफ वेरिएबल में दो प्रकार की चीजें हैं, एक जो बदलेंगी, ठीक है ना,
Yes sir.
एक होती हैं मतलब टाइप ऑफ वेरिएबल या type of function, type of function.
Function.
समझना इस चीज को, मजेदार और बढ़िया चीज है। दो प्रकार से चीजें बदल सकती हैं।
Yes sir.
एक रास्ते के साथ बदलेंगी, तो जो रास्ते के साथ बदले उनको बोलते हैं हम पाथ फंक्शन। क्या बोलते हैं आपको हम?
Path function.
Path function, ठीक है ना।
Yes sir.
और एक जो रास्ते पर डिपेंड ना करे, एक जो रास्ते पर डिपेंड ना करे उनको हम क्या बोलते हैं? Path function. क्या बोलते हैं उनको हम?
Path function.
और दूसरा जो रास्ते पर डिपेंड ना करें, सीधे इनिशियल और फाइनल पोजीशन पर डिपेंड करें, उनको हम बोलते हैं स्टेट फंक्शन। क्या बोलते हैं?
State function.
State function. तो अपनी थर्मोडायनेमिक्स में कुछ वेरिएबल हैं जो पाथ फंक्शन है और कुछ वेरिएबल हैं जो स्टेट फंक्शन है। समझ गए? कुछ वेरिएबल हैं कैसे हैं जो पाथ पे डिपेंड करेंगे और कुछ वेरिएबल किस पे डिपेंड करेंगे? स्टेट पे डिपेंड करेंगे। जैसे आपकी सफलता पढ़ाई की, आपकी सफलता किसकी?
सफल।
जीवन की सफलता। बहुत बढ़िया बातें आ गई याद। जीवन की सफलता पाथ फंक्शन है या स्टेट फंक्शन है? सोचो, पाथ फंक्शन है या स्टेट फंक्शन है?
Path function.
बिल्कुल सही। कैसा फंक्शन है?
Path function.
Path function. पढ़ाई कैसा फंक्शन है? पाथ फंक्शन आपके लिए। पढ़ाई कैसा फंक्शन है?
Path function.
परंतु आपके पेरेंट्स के लिए जो रिजल्ट है, जो आपकी पढ़ाई है, वो कैसा रिजल्ट पे डिपेंड करती है?
Yes.
वो स्टेट फंक्शन है, ए एंड बी, शुरुआत का दिन और अंतिम का दिन।
Yes sir.
ठीक, ठीक है ना। साल भर मस्ती मारो, दो दिन कुछ ऐसा पढ़ लो कि 98% आ जाए, पूरी सोसाइटी में आपके पिताजी बिल्कुल छाती फुला करके चलेंगे। बोलो जी हाँ या ना? क्लियर है? और आप खूब पढ़ते रहो, यदि रिजल्ट कमा रहा है तो सामने वाले का पता चलेगा भाई उसका आया है, तो थोड़ी सी कहीं ना कहीं दिक्कत होती है।
Yes.
बट जिंदगी जो है पाथ फंक्शन पे है। बोलिए हाँ है ना।
Yes.
आप नकल करके पास हो गए हैं तो आपकी जीवन सफलता की सीढ़ी नहीं चढ़ पाएगा एक रिजल्ट मात्र से। तो याद रखिएगा ये कहलाता है पाथ फंक्शन, स्टेट फंक्शन। ये मैंने एग्जांपल इसलिए दिया क्योंकि आपको ये समझ में आ जाए। आइए डिटेल पर बात करते हैं। स्टेट वेरिएबल, स्टेट वेरिएबल और स्टेट फंक्शन और स्टेट पैरामीटर। स्टेट पैरामीटर, भाई ध्यान से सुनिएगा, तीन नाम है इसके, स्टेट वेरिएबल भी बोलते हैं इसको, स्टेट फंक्शन भी, स्टेट फंक्शन भी बोलते हैं, या इसी को स्टेट पैरामीटर भी कहते हैं, ठीक है।
Yes sir.
State variable Hindi में बोलते हैं इनको अवस्था function, state variable. State मतलब कि हाल चाल, हाल चाल, क्या हाल चाल है। किसी थर्मोडायनेमिक सिस्टम से बोला तुम किस स्टेट में हो, तो थर्मोडायनेमिक सिस्टम की स्टेट बताने वाले जो स्टेट वेरिएबल हैं, ठीक है ना, जो थर्मोडायनेमिक सिस्टम की स्टेट बताने वाले जो स्टेट वेरिएबल हैं।
Yes sir.
अब थर्मोडायनेमिक सिस्टम में क्या लोगे, सॉलिड लिक्विड मत लेना, ज्यादातर हम लोग क्या लेंगे, गैस ही लेंगे। क्या लेंगे, Gas, क्योंकि गैस में थर्मोडायनेमिक प्रोसेस बड़ी इजीली विजुअलाइज होती है।
Yes. Yes sir.
तो स्टेट या किसी कंडीशन की, किसी, किस, किसी सिस्टम की, थर्मोडायनेमिक सिस्टम की स्टेट बताने वाले, अवस्था बताने वाले कि वो पहले किस स्टेट में था बाद में किस स्टेट में चला गया, उसकी स्टेट को बताने वाले वेरिएबल क्या कहलाते हैं, थर्मोडायनेमिक वेरिएबल। स्टेट और condition of a system is defined by this variable. जो स्टेट होती है या कंडीशन होती है इन वेरिएबल से डिफाइन की जाती है किसी थर्मोडायनेमिक सिस्टम की। किसकी? तो ये जो आपके सामने बना हुआ है ये है थर्मोडायनेमिक सिस्टम।
Thermodynamics.
ये पहली स्टेट में है अपनी, और ये चेंज हो करके किस स्टेट में पहुँच गया, दूसरी स्टेट में।
Yes sir.
यस और no? The transition of a thermodynamic system from one state to second state या another state is called thermodynamic process, is called thermodynamic process.
Process.
समझ में आ गया भाई?
Yes sir.
एक स्टेट से दूसरे स्टेट में जाने की प्रोसेस को बोलते हैं हम थर्मोडायनेमिक प्रोसेस। अब देखिए इसमें प्रोसेस में पी प्रेशर, थर्मोडायनेमिक वेरिएबल, मैंने कहा भैया ओम क्या हाल चाल है, तो एज ए गैस तुम बताओगे सर आज का प्रेशर है 1 एटीएम। कितना प्रेशर है?
One eighty.
Temperature है सर यहाँ हमारे सिस्टम का 27 डिग्री सेल्सियस और वॉल्यूम है 300 ml। समझ में आ गया?
Yes sir.
अब मैंने थर्मोडायनेमिक सिस्टम को चेंज किया, थर्मोडायनेमिक सिस्टम को चेंज किया।
Yeah.
थर्मोडायनेमिक सिस्टम एक एक स्टेट से दूसरे स्टेट में बदल करके आ गया, आ गया। अब कुछ चीजें जब आप जा रहे हो तो कुछ चीजें हो सकता है अकॉर्डिंग टू द पाथ बदल जाएं, अकॉर्डिंग टू द पाथ बदल जाएं।
बदल yes बदल
बोलो जी, अकॉर्डिंग टू द पाथ बदल जाएं। तो जो चीजें पाथ के अकॉर्डिंगली बदल जाएं उनको बोलते हैं पाथ फंक्शन। क्या बोलते हैं?
Path function
path function. मगर जो चीजें पाथ के अकॉर्डिंगली ना बदलें उनको बोलते हैं हम स्टेट फंक्शन। क्या बोलते हैं उनको हम?
state function
जैसे टेम्परेचर जो होता है वो स्टेट फंक्शन होता है। पहले टेम्परेचर यहां पे T1 था और टेम्परेचर 2, टेम्परेचर कभी रास्ते पे डिपेंड नहीं करता है, टेम्परेचर कभी रास्ते पे डिपेंड नहीं करता है।
नहीं कर नहीं कर
तो यहां पे टेम्परेचर 2 आ गया,
हम्म
यहां पे नया, नया प्रेशर आ गया P2, और यहां पे नया वॉल्यूम आ गया कितना, V2। बोलो हाँ।
yes sir
तो ये थर्मोडायनेमिक सिस्टम स्टेट 1 में था और किस में आ गया भैया, स्टेट 2 में। और हम कहते हैं कि थर्मोडायनेमिक्स की प्रोसेस हो गई और सिस्टम बदल गया। बोलो आ गया समझ में?
yes sir
तो अब हम समझते हैं कि स्टेट वेरिएबल कौन-कौन से होते हैं। ये तो देख लिया आपने स्टेट वेरिएबल कुछ कुछ। अभी मैंने क्या क्या लिखा है, प्रेशर, टेम्परेचर, वॉल्यूम। मैंने कहा क्या हाल चाल है, तो तीन लोग आपके सामने आए हैं, प्रेशर, टेम्परेचर और वॉल्यूम।
what
अब मैं आपको बता रहा हूं और थर्मोडायनेमिक स्टेट वेरिएबल है ना, थर्मोडायनेमिक स्टेट वेरिएबल मतलब किसी थर्मोडायनेमिक सिस्टम का हालचाल बताने वाले वेरिएबल। भैया जब यही बदलेंगे तभी थर्मोडायनेमिक सिस्टम चेंज होगा, अगर ये नहीं बदले हैं मतलब कोई थर्मोडायनेमिक प्रोसेस नहीं हुई है, थर्मोडायनेमिक प्रोसेस नहीं हुई है।
नहीं नहीं
समझ में आया? चलिए, तो थर्मोडायनेमिक्स का हालचाल बताने वाले वेरिएबल पहले नंबर पे कौन है?
Pressure temperature volume
प्रेशर। दूसरे नंबर पे कौन है? फिर कौन है? वॉल्यूम, है ना भैया, वेलोसिटी नहीं है, वॉल्यूम, ठीक है ना। और फिर कौन है?
number of mole
नंबर ऑफ मोल्स, ये भी डिफाइन करेगा। और फिर कौन है भैया?
enthalpy
एंथैल्पी, एच, एंथैल्पी एच। फिर कौन है?
entropy
एंट्रोपी, किससे डिनोट करोगे? एस से।
S
इंटरनल एनर्जी, इंटरनल एनर्जी।
energy E I
अब टोटल एनर्जी और इंटरनल एनर्जी में क्या डिफरेंस है ये भी बताऊंगा मैं तुमको। मैं एक दिन खाना खिलाया, इंटरनल एनर्जी समझ लो, तुमको मैं खाना खिला करके मैंने बोला चलो मेरे घर की सफाई करो, ठीक है ना, खूब बड़ा घर है, 500-600 कमरे का। खाना खिलाया, बोला घर की सफाई करो। तुम घर खाना खाने कर, खाना खा के गए, खूब सारा, खूब सारी एनर्जी लेके गए और तुमने खूब सारा काम कर डाला। डेल्टा, ये मेरे पास एनर्जी थी क्यू, क्यू से तुमने खूब सारा काम कर डाला। बोलो हाँ, इतना काम करा, इतना काम करा, और उसके बाद तुम जमीन में लेट गए गिर के।
बोलो हाँ। चिल्ला रहे हो, आ, पानी। क्या चिल्ला रहे हो? पानी। मगर ज़िंदा पड़े हुए हो। पड़े हुए हो?
Yes sir.
अब तुम्हारे अंदर की एनर्जी तुम्हें ज़िंदा रखे हुए है। क्लियर जी? यही है आपकी इंटरनल एनर्जी। क्या है आपकी?
Internal energy.
समझ गए? सिस्टम चलने के लिए, ज़िंदा रहने के लिए भी कुछ माँगता है, उसको क्या बोलते हैं? इंटरनल एनर्जी। आइए, इंटरनल एनर्जी हो गई। और एक और होती है, बोलो गिब्स फ्री एनर्जी। क्या होती है बेटा?
Gibbs free energy.
Delta G से डिनोट करते हैं, याद होगा। ठीक है, क्लियर हो गया, बन जाएगा। अब आइए देखते हैं नोट, ये जो आपके वेरिएबल हैं, ये जो आपके सबके सब, ये कौन से वेरिएबल हैं?
Variable.
स्टेट वेरिएबल हैं। कैसे वेरिएबल हैं?
State variable.
State variable हैं। ये सब के सब वेरिएबल स्टेट पे डिपेंड करेंगे। किस पे डिपेंड करेंगे?
State.
State पे। चाहे ये देखो, ये प्रेशर है, ये वॉल्यूम है,
Yes sir.
ये वन स्टेट है और ये क्या है? टू स्टेट है। चाहे इस रास्ते से जाओ, ऊपर वाले रास्ते से, चाहे नीचे वाले रास्ते से जाइए, बात क्या है? यहाँ पर P1 और कितना V1 और यहाँ पर P2 और कितना, केवल इस पॉइंट पे डिपेंड कर रहा जो फाइनल स्टेट है।
V V two. Yes sir.
Path पे डिपेंड नहीं कर रहा है, पाथ पे डिपेंड नहीं कर रहा है।
नहीं.
तो ऐसे वेरिएबल जो पाथ पे डिपेंड नहीं करते हैं उनको हम क्या बोलेंगे बताइए? State variable. बोलो जी, आ गया समझ पे?
Yes sir.
कोई दिक्कत? तो यदि मैं बोलूंगा डेल्टा पी क्या होगा, तो डेल्टा पी पाथ पे डिपेंड नहीं कर रहा है, इसलिए delta P is equal to हो जाएगा P final minus P initial या P two minus P one. यहाँ पे क्या लिख सकते हो? P two minus P one.
P one.
अगर मैं बोलूंगा चेंज इन इंटरनल एनर्जी तो कितना होगा? बोलो E two minus E one या E final minus E initial. अगर मैं बोलूंगा चेंज इन एंट्रोपी कितना होगा? बोलो S final minus S initial या S two minus S one, क्योंकि ये सब स्टेट वेरिएबल है। कौन से वेरिएबल है?
State variable.
State variable. सभी के सभी ये पाथ पे डिपेंड नहीं करते। बोलो, पाथ पे डिपेंड नहीं करते।
नहीं कर.
अब बच्चों ध्यान से देखो, मैंने यहां पर कहीं पर वर्क लिखा है क्या ऊपर?
No sir.
नहीं लिखा ना, इसलिए नहीं लिखा हूं क्योंकि वर्क जो होता है, किया गया काम रास्ते पे डिपेंड करता है।
Yes sir.
करता है कि नहीं करता है?
Yes sir.
किया गया काम रास्ते पे डिपेंड करता है। तो जो भैया वर्क हम पढ़ाएंगे वो स्टेट वेरिएबल नहीं है, वो कौन सा फंक्शन है? वो Path function है।
Path function.
कौन सा फंक्शन है?
Path function.
Path function है। क्लियर हुआ?
Yes sir.
Path function है। एक स्टेट से दूसरे स्टेट में जाओगे तो डिपेंड करेगा कि वो पाथ कौन सा है। सो अगली हेडिंग आ रही भाई साहब हमारे लिए पाथ फंक्शन। अभी आपने देखा स्टेट फंक्शन, अब नेक्स्ट हेडिंग आ चुकी है पाथ फंक्शन। बच्चों इसको कल से कंटिन्यू करेंगे, आज समय हो गया है, कल इसको पढ़ाएंगे।